गुड़ बॉनिंग बच्चों कैसे हो आई हो आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होगे और होना भी चाहिए क्योंकि टोटल पूरे हमारे बन बन का वेकेशन था बराबर बन वेकेश में हमारा दिमाग माइड पूरी तरिके से कैसा है फ्रेश और रिलाक्स है उसी नई तास्वी को बरकरा रखते हुए हमें अपने नए साल से जुड़े जुड़ने के लिए हमारा एझूकेशनल नयासा से जुड़े रहने के लिए हमें पढढ़ाई करना है और उसी पढढ़ाई को आगे बढ़ाने के लिए मैं मीरा पाल आपकी हिंदी टीचर आज यहां देखेंगे कि हमें कौन सी किताब है, कौन सी नहीं है, प्रतम सत्रा में क्या है, गृतिय सत्रा में क्या है, ये पहले हम बेसिक चीजे जान लेगे, उसके बाद हम अपने पाट के ग्रम को सुर्वात करेंगे, तो आए देते हैं पहले उस्तफपरीचे, उस्तफपरीचे यान लेकिन आपको फिक्ट क्लास में दोनों भी सेंसर एकी बुक में हैं तो आप लोगों को एकी बुक परिज़े करना है उसमें बहुत देखेंगे उससर परिज़े ठीक है उसकी बाद जो छोटी चीज़े हैं जो हमें लेखन करते समय ध्यान में नहीं आता या पढ़ते समय दिक्कत आता है उसकी पहले जान लेएं देखना आप लोगों को बन लाइन की 100 पेज़े की नोटबुक है आप लोगों को तो नोटबुक की लिस्ट मिली गई होगी कि कौन से सब्सक्राइक लिए किद्धी नोटबुक करने है कौन से बुक करने है उसी तरीके से पहले देखना है बन लाइन और नोटबुक बनानी है बन लाइन की नोटबुक में एक बात याद रखना है बिटा की बन लाइन की नोटबुक बनाते समय आप लोगों को एक बात हमेशा याद रखना है पर दीखी जाती है वोसके इस पर लेक्षा पर लिखिए जाती है, जैसे कि भारन की दौर पर देखेगा, मैंने कें हुँ यह है लाइन फिर से उपर खीछना है। कुछ बच्चे कहते हैं कि माम लाइन तो खीजी हुई है तो फिर हम क्यों खीजे इस ये खीजना है बटा ये लाइन की नोट बुक हमें जो लेती है वो हमारे अक्षरों को एक साथ यानि सीधा एक जैसा भी दिखने के लिए होती है ताकि अगर को लाइन टौना तरह होती है बराबर इसको त्यान से देखने के बाद थोड़ा तुझी उपर नीचे उपर नीचे हुआ है बराबर ये चीज ना हो हमारे अक्षरों को हमारे शब्दों को एक सुंदर एक खापट में दिखने लिए हैं ये लाइन ब्रॉक ही होती है ये लाइन डर्क भी होती है खीच देते हैं इससे क्या होती है हमारे ही अक्षरों की हमारे ही शब्दों की क्या बढ़ती है सुंदर का बढ़ती है आई बात समझ में और एक बात अगर आप लोगों को फिप क्लास में आप लोग आगए आप अपकी सब को पढ़ना लिखना आता ही होगा फिर भी अगर आप लोगों को पढ़ना लिखना नहीं आता होगा, तो कोई बात नहीं है, सबसे पहले बैस, सबसे पहले बैस यानि कौन सा हमारी वर्णमाला, उसको आप लोगों को क्या करना है, धान में उसरे पोरल ही आप लोगों को बता दे रहे हूं, कि जिनको पढ़ना लिखना भी त दीरे पढ़ना सिख जाओगे अगर इसके बावजूद भी आप लोगों को कठिनाई लगता है तो आप जरूर मुझसे पूछिएगा मैं आप लोगों को जरूर बता हूँगी ठीक है अब इसके नेक्स पिरेड में हम क्या करने वाले हैं अपने पार्थियोग्रों को स्टार्ट करेंगे हमसे पहले अगर सब्जेट को लेकर कोई भी डाउट है तो हमसे बता दीजेगा धन्यवाद